हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं pivot table. तो मीन्स का आज का टॉपिक है pivot table. तो pivot table केसे use करते हैं, उसको कैसे यूज़ किया जाता है। देखिए दोस्तों, मैंने एग्जांपल के लिए आपको समझाने के लिए मैंने ये यहाँ पे एक टेबल लिया हुआ है, कुछ रिकॉर्ड लिया हुआ है। वो रिकॉर्ड में अभी मैं आपको पूछूं कि चलो अभी इलेक्ट्रॉनिक्स है तो इलेक्ट्रॉनिक्स में दो हज़ार अठारह में कितने सेल हुए, दो हज़ार उन्नीस में कितने सेल हुए, तो ये सब सेल हुए कितने सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक्स में। उसके बाद मैं पूछूं फर्नीचर में निकाल के दो, मुझे ऑटोमोबाइल में निकाल के दो, तो आप कैसे करोगे। देखिए यहाँ पे आ, हमारे पास सिर्फ इतना लिमिटेड डेटा है, इसलिए आप आ, आसानी से कैलकुलेट कर पाओगे। लेकिन जब आप कॉर्पोरेट में काम करते हो या फिर डेटा एंट्री पे काम करते हो आप, तो फिर थाउजेंड्स ऑफ रिकॉर्ड आपको मिलते हैं। वो थाउजेंड्स ऑफ रिकॉर्ड में उसमें आपको पर्टिकुलर कोई डिपार्टमेंट का कोई सेल्स ढूंढना है या फिर बहुत सारे कस्टमाइज़ कर सकते हैं हम pivot table के थ्रू। तो ये सब होता है pivot table में। वो कैसे होता है मैं आपको वन बाय वन मीन्स के स्टेप बाय स्टेप में आपको सिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आपने ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि आपको ऐसे ही एक्सेल, पावर पॉइंट, वर्ड और कंप्यूटर की बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स आपको इस चैनल पे मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हमें pivot table क्रिएट करना पड़ेगा। तो वो pivot table कहाँ पे मिलेगा, तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको इंसर्ट मेनू में आपको ये फर्स्ट मिल जाएगा pivot table. अभी यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिकली जो भी हमने डेटा ऑलरेडी जो ये टाइप करके रखा है वो पूरा का पूरा टेबल ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो चुका है। ठीक है, अभी यहाँ पे ये पॉपअप बॉक्स है उसमें हम देखते हैं तो देखिए यहाँ पे choose the data you want to analyse. तो हमने ये डेटा ऑटोमेटिकली सिलेक्ट कर लिया, pivot table ने कर लिया है, तो हमको वो सिलेक्ट नहीं करना है। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पे दोस्तों ये सेकंड है न्यू वर्कशीट और एग्जिस्टिंग वर्कशीट। तो उसका मतलब होता है दोस्तों अगर आपको जो pivot table है क्या आपको नई वर्कशीट में आपको डिस्प्ले करवाना है या फिर एग्जिस्टिंग यानी कि यही शीट में आपको डिस्प्ले करवाना है। तो देखिए मैं यहाँ पे अभी हम न्यू वर्कशीट में करते करते हैं ताकि हमारी जो न्यू वर्कशीट क्रिएट होगी और वहाँ पे वो pivot table डिस्प्ले होगा। ठीक है, तो अभी उसको हम ओके कर देते हैं। देखिए नई वर्कशीट यहाँ पे बन गई, सीट नंबर चार। तो देखिए यहाँ पे ये pivot table हमारा क्रिएट हो चुका है। अभी हम उसको कस्टमाइज कर सकते हैं। मान लीजिए कि कोई आ, हमको कोई पूछता है कि चलो ये नेम ऑफ पर्सन सिलेक्ट कर ले कि ये नेम है, उसकी दो हज़ार अठारह की सेल्स कितनी है। देखिए यहाँ पे ये पर्टिकुलर बंदे की यहाँ पे सेल्स आपको दिख देंगे। देखिए यहाँ पे ग्रांड टोटल ऑटोमेटिकली आ जाता है। देखिए यहाँ पे आप मिल देख सकते हो। उसके बाद कोई पूछे कि दो हज़ार उन्नीस का भी दिखाओ तो दो हज़ार उन्नीस सिलेक्ट कर लोगे तो देखिए यहाँ पे भी ऑटोमेटिकली वो आ जाएगा। अभी कोई हमको पूछे कि चलो ये अब सब टिक मार्क हटा देते हैं। अभी कोई पूछे कि कि ये डिपार्टमेंट मीन्स पर्टिकुलर जो department automobiles, electronics, furniture, garment and textile, ये पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में कौन क्या कौन सा बंदा किस डिपार्टमेंट में काम कर रहा है तो आपको वो ढूंढना है। तो आप देखिए यहाँ पे सबसे पहले डिपार्टमेंट सिलेक्ट कर लीजिए, उसके बाद नेम ऑफ पर्सन सिलेक्ट कर लीजिए। देखिए यहाँ पे आपको मिल जाएगा ऑटोमोबाइल में ये दो लोग काम कर रहे हैं, इसका नाम आप देख सकते हो। देखिए यहाँ पे ये इलेक्ट्रॉनिक्स में है, तो इस तरह से आप कस्टमाइज़ कर सकते हो डेटा को और आराम से उसको फिल्टर भी कर सकते हैं। अगर मान लीजिए कि डिपार्टमेंट वाइज हमको सेल्स चाहिए तो क्या कैसे कितनी सेल्स हुई है, तो देखिए यहाँ पे हम 2018 के सेल्स की बात कीजिए तो देखिए यहाँ पे ऑटोमोबाइल में ये 2200 सेल्स हुई है 2018 में। अभी 19 का आपको चाहिए तो 19 में भी आप ये देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से आप कस्टमाइज, बहुत सारा कस्टमाइजेशन आप कर सकते हैं अपने डेटा के हिसाब, डेटा के हिसाब से, और बहुत सारे फिल्टर भी लगा सकते हैं और आपका काम एकदम आसान भी कर देगा। और उसके बाद इसको आप प्रिंट भी निकाल सकते हैं। देखिए यहाँ पे अगर कोई आपको पूछे कि चलो मुझे ये ऑटोमोबाइल है, मान लीजिए कि ये ऑटोमोबाइल है, ऑटोमोबाइल की 2018 और 2019 की मुझे रिपोर्ट चाहिए कि कितना सेल्स हुआ और कितने बंदे ने कितना सेल्स किया है, उसकी मुझे रिपोर्ट चाहिए। तो अभी आप देखो यहाँ पे ये जो ये डेटा है हमारे पास, ये तो दे नहीं सकते, क्योंकि अगर वो दोगे तो उसको कैसे पता चलेगा कि ये दिनेश नाम के बंदे ने इलेक्ट्रॉनिक्स में अभी 2000 और 2018 में 2000 सेल्स किए और 2019 में 1365 किया है, तो वो कन्फ्यूज़न हो जाएगा, वो बहुत ही उसको समझने में बहुत ही टफ रहेगा, ठीक है। तो इसीलिए ये pivot table में अगर आप ये सिलेक्ट कर लोगे और यहाँ से प्रिंट करके दोगे तो आसानी से उसको भी समझ में आ जाएगा, ठीक है। अभी दूसरी बात मैं आपको बताता हूँ, अगर मान लीजिए कि हमने यहाँ पे ये रिकॉर्ड है, अभी मान लीजिए कि यहाँ पे देखो ये मेहुल है, तो मेहुल का जो डिपार्टमेंट फर्नीचर है उसका डिपार्टमेंट हम चेंज कर देते हैं। सबसे पहले देखें यहाँ पे मैं आपको एक, एक बार यहाँ से नेम ऑफ डिपार्टमेंट और उसके अंदर जो पर्सन है, देखिए यहाँ पे मेहुल नाम का बंदा कहाँ पे, देखो ये फर्नीचर में है यहाँ पे, ठीक है। अभी मैं आपको वो दिखाता हूँ, अभी मेहुल नाम का जो ये बंदा है उसका डिपार्टमेंट हम चेंज कर देते हैं, उसका कर देते हैं हम गारमेंट कर देते हैं, ठीक है। देखो अभी हमने गारमेंट कर दिया, ठीक है। अभी आप जाओगे pivot table जो हमने बनाया है वहाँ पे आप जाओगे तो आपको यहाँ पे देखो यहाँ मेहुल जो है वो फर्नीचर डिपार्टमेंट में ही है, क्योंकि यहाँ पे चेंज नहीं हुआ है, ठीक है। हमने तो गारमेंट किया लेकिन नहीं आया है, ठीक है, वो फर्नीचर में। तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सबसे पहले जाना पड़ेगा ये एनालाइज जो टैब आप देख सकते हो सेकंड लास्ट डिजाइन के पास में ये एनालाइज। अगर आपके पास पुराना कोई वर्जन है 2007 है या 2010 है एक्सेल का वर्जन एम एस ऑफिस का, तो आपको वहाँ पे ऑप्शन नाम का ये आपको टैब मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे देखो मैं 2013 का यूज़ कर रहा हूँ तो एनालाइज मिलता है। यहाँ पे आपको ये टैब ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको यहाँ पे देखिए आप रिफ्रेश नाम का बटन आप देख सकते हो, तो उसको रिफ्रेश ऑल कर देना है। देखो यहाँ पे रिफ्रेश ऑल कर दोगे रिफ्रेश, तो देखो यहाँ पे जो गारमेंट है तो गारमेंट में ये मेहुल चला गया है, देख सकते हो आप। देखो अभी वो रिफ्रेश हो चुका है। तो इस तरह से आपको यहाँ पे ये एनालाइज टैब में आके रिफ्रेश करना पड़ेगा अगर आप कोई चेंजेस करते हैं मेन रिकॉर्ड में तो, ठीक है दोस्तों। अभी ये मैं दूसरी बात बताता हूँ। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे ये सब मैं अनटिक कर देता हूँ।
और यहाँ पे मैंने name of person, department, sales ये सब कर दिया, ठीक है। नेम ऑफ पर्सन, डिपार्टमेंट निकाल देते हैं। उसके बाद दोस्तों अभी हम जो मेन हमारे पास जो रिकॉर्ड है वो सीट है, वहाँ पे हम एक कॉलम और ऐड करते हैं। वहाँ पे ऐड करते हैं टोटल सेल्स, टोटल सेल्स हम आ, करते हैं सेल्स ऑफ 2018 और 2019 का, ठीक है, दोनों का मिला के हम करते हैं। देखिए यहाँ पे अभी हम 2019 का, ठीक है, अभी वो कॉल कॉलम है थोड़ा बड़ा कर देते हैं। देखिए अभी थोड़ा बड़ा करते हैं। देखिए यहाँ पे अभी उसको हम जो ये फॉर्मेट पे एंटर कर लेते हैं, सभी जो ये कॉलम है, ये देखिए यहाँ पे बॉर्डर सब आ गया। अभी हम क्या करते हैं, उसका ये दोनों का यहाँ पे टोटल करते हैं। तो हम ये दोनों सिलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद हम ऑल्ट प्लस दबाएंगे तो देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिकली टोटल आ जाता है। अल्टर प्लस प्लस की साइन आपको प्रेस करनी है तो ऑटोमेटिकली ये सब टोटल आ जाएगी। उसके बाद इसको यहाँ पे ड्रैग कर लेंगे। देखिए यहाँ पे सभी का ये टोटल आ चुका है, ठीक है। अभी हम जो pivot table में जाएंगे तो वहाँ पे देखें यहाँ पे ये नहीं आता और यहाँ पे भी आपको देखने नहीं मिलता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे भी आपको ये कॉलम नहीं देखने को मिलता है। तो उसके लिए दोस्तों आपको करना है फिर से एनालाइज टैब में जाना है। जब आप एनालाइज टैब में जाओगे तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे रिफ्रेश के पास ही चेंज डेटा सोर्स ये मिलेगा आपको, वहाँ पे क्लिक करना है चेंज डेटा सोर्स पे। और देखिए यहाँ पे अभी जो हमने जो पहले से सिलेक्ट किया था, देखिए यहाँ पे ये जो पहला वाला पुराना जो हमारा टेबल है वो सिलेक्टेड है, देख सकते हैं इतना टेबल हमारा सिलेक्टेड है। उसके बाद हमने ये कॉलम एक ऐड किया है जो हमको डिस्प्ले करना है। तो उसके लिए दोस्तों कुछ नहीं, आपको यहाँ से सब पूरा ये सिलेक्ट कर लेना है। देखो सिलेक्ट हो गया, अभी ओके प्रेस कर दें। जब ओके प्रेस कर दोगे देखो यहाँ पे टोटल सेल्स ऑफ 2018 प्लस 2019 आ गया। अभी उसको भी आप टिक करोगे, क्लिक लगाओगे तो देखिए यहाँ पे ये सब आ चुका है। तो इस तरीके से दोस्तों आप pivot table में आप बहुत सारे जो रिकॉर्ड होते हैं उसको आप फिल्टर कर सकते हैं और आसानी से आप एनालाइज करते हैं अपने रिकॉर्ड को। तो दोस्तों ये कॉर्पोरेट लेवल पे बहुत ही काम आता है, क्योंकि दोस्तों कॉर्पोरेट लेवल पे बहुत सारे रिकॉर्ड होते हैं जो थाउजेंड थाउजेंड्स ऑफ रिकॉर्ड आपको वहाँ पे मिलते हैं। और वहाँ पे आपको आपका बॉस बोले कि आपको कस्टमाइज़ करके देना है कि कोई बंदे का कोई सेल्स पूछ रहा है, कोई बंदे का कुछ भी आपको कुछ भी पूछ रहा है, तो आपको वो आसानी से ये pivot table के ज़रिए आप आसानी से उसको फिल्टराइज कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और दोस्तों इस वीडियो को आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे ही वीडियोस आपको देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।